बॉलिवुट के भाईजान यानि कि सल्मान खान अपनी दरिया दिली के लिए जाने जाते हैं हाली में सुल्तान ने एक बार फिर ये साबित भी कर दिया है दबंग खान ने राकी की मौम जया सावंत की बीमारी का सारा खर्च अपने सर ओड लिया है यहां तक की भाईजान खुद उनकी हेल्थ अपडेट भी ले रहे है कैंसर से जूज रही राकी सावंत की मा ने कहा थैंक यू सल्मान राकी की मा के इलाज का सारा खर्च उठा रहे हैं बॉलिवुट के सुल्तान राकी सामंत इन दिनोंस मुश्किल दोर से गुजर रही है राकी की मा जया सामंत को कैंसर है मुंबई की अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है जल्दी राकी की मा की सरजरी होनी है फेलहाल उनकी कीमो थेरिपी ट्वीटमेंट चल रही है बिग बॉस के घर से बहार निकलने के बाद ही राकी सामंत ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक पोस्ट शेर कर फैन से मा के लिए दुआएं मांगी थी इसी बीच राकी सामंत की मा ने एक वीडियो के जरिये सल्मान खान को थेंक्यू कहा है इस वीडियो को राकी ने अपने इंस्टाग्राम पर शेर किया है वीडियो में राकी की मा कह रही है कि सल्मान जी थेंक्यू बेटा सोहिल जी थेंक्यू ये जो अभी मेरा कीमो चड़ रहा है मैं अभी हॉस्पिटल में हूँ आज का चार हो गया दो बाकी है उसके बाद ऑपरेशन होगा आप लोग को परमेशवर खूब आगे बढ़ाए और आप लोग सही सलामत रहो आपकी हर एक मनो कामना पूरी हो जय सावनद का ये वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है तमाम प्यांस राखी की मा के लिए जल्द ठीक होने की दुआय मांग रहे हैं साथी सल्मान खान की भी तारीव कर रहे हैं बता दे कि राखी की मा के इलाज का सारा खर्च सल्मान खान के NGO Being Human Foundation की तरफ से उठाया जा रहा है सल्मान खान खुद भी अपने डॉक्टर के जरिये राखी की मा की तब्यक पर नजर बनाए हुए हैं वो डॉक्टर को फोन कर खुद जयसावंद की हल्थ कंडिशन की अपडेट लेते रहते हैं इस मुश्किल वक्त में राखी को उनके दोस्तों का भी साथ मिल रहा है थर्सडे को ही कश्मी राशाह और संभावना सेट भी राखी की मा का हलचाल जानने के लिए अस्पताल पहुची थी इससे पहले भी राखी ने सल्मान के साथ अपनी तस्वीर शेयर करते हुए एक पोस्ट लिखा था जिसमें उन्होंने सल्मान को गौट ब्रदर, किंग ओफ किंग बताते हुए दुआ की थी कि भगवान उनकी सारी दुआएं पूरी करे खबरे हैं कि राखी को बिग बोस 14 में एंट्री भी सल्मान खान और सोहिल खान की वज़े सही मिली थी आर्थिक तंगी से गुजर रही राखी को काम की तलाश थी, खुद राखी ने ये खुलासा किया था कि काम की तलाश में उन्होंने सोहिल खान को मेसेज भी किया था इसके बाद राखी ने कहा था कि शायद सोहिल ने ही सल्मान तक उनका मेसेज पहुचाया था जिसके बाद ही उन्हों विग बॉस के घर में एंट्री मिली थी विग बॉस के चौदवे सीजन में एंट्री करते ही राकी ने शो में जान डाल दी थी विग बॉस के घर से राकी चौदा लाक रुपे लेकर बहार निकली थी राखी ने कहा था कि वो इन पैसों से अपनी मा का इलाज करवाएंगी वैसे ये पहली बार नहीं है कि सल्मान ने बिना सामने आए किसी की मदद की हो दवंग खान अपनी इसी दर्या दिली के वज़े से हमेशा फैंस के दिलों में बसते हैं